दिन ढल चुका है, रात होने वाली है, कल एक नई सुबह होगी। ये सत्तर के दशक की हिंदी फिल्मों के किसी गीत के लिरिक्स नहीं है, ये एक नवाब का जवाब है जब उसे जंग में शामिल होने के लिए बुलाया जा रहा है। वो भी तब जब जंग भी नवाब की ही छेड़ी हुई है, स्टेक पर पूरा हिंदुस्तान है और नवाब सबसे पीछे खड़ा होकर कह रहा है, ठहरो जल्दी क्या है, आते हैं। बात हो रही है बक्सर की लड़ाई की, आधुनिक भारत के इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण लड़ाइयों में से एक। यह जवाब देने वाला नवाब कौन था और इस जंग में हार जीत के क्या कारण रहे, आइए जानते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 22 अक्टूबर का दिन है और आज की तारीख का संबंध है बक्सर की लड़ाई से। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध लड़ा गया। 1760 में British East India company ने दक्षिण में वंदवासी की लड़ाई में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का लगभग सफाया कर दिया। 1761 में Panipat की लड़ाई में अब्दाली से हार के कारण मराठों के तारे भी गर्दिश में चलने लगे। इस जंग में अवध के नवाब Shujauddaula ने अब्दाली का साथ दिया था। उसे लगा कि अब्दाली से हाथ मिलाकर वो मजबूत हो जाएगा, लेकिन जब British East India company ने अवध में धक्कल देना शुरू कर दिया तो अब्दाली ने हाथ पीछे खींच लिए। प्लासी में जीत के बाद अंग्रेज बंगाल की डिफैक्टो शासक बन गए थे, बन ही गए थे। दिल्ली दूर नहीं थी, मुगलों को अपनी सल्तनत पर खतरा मंडराता दिखने लगा, तो उन्होंने मदद के लिए अवध की ओर देखना शुरू किया। सवाल यह था कि बिल्ली के गले में घंटा कौन डालेगा। British East India company से सीधा पंगा लेना मुश्किल था, मजबूत होते जा रहे थे, एडवांस वेपनरी थी। सत्रह सौ बासठ में बंगाल में बदलते हालात ने इसका मौका दे दिया दखल देने का, British East India company को कन्फ्रंट करने का। बंगाल का नया नवाब Mir Qasim नहीं चाहता था कि अपने ससुर Mir Jafar की तरह वो भी अंग्रेजों के हाथ की कठपुतली बनकर रह जाए। उसने अंग्रेजों की नाक के नीचे अपनी फौज को मजबूत करना शुरू कर दिया। साथ ही सेना की ट्रेनिंग की जिम्मेदारी उसने एक फ्रेंच मिशनरी रेनहार्ड सोम्ब्रे को सौंपी। एक तो विदेशी नाम, ऊपर से फ्रेंच, आज भी बोलने में जबान लड़खड़ाती है, इसीलिए सोम्ब्रे बन गया समरू। समरू की मदद से Mir Qasim ने जब काफी ताकत इकट्ठा कर ली तो उसने अंग्रेजों पर नकेल कसना शुरू किया। जवाब में 25 जून सत्रह सौ तिरसठ को अंग्रेज ऑफिसर एलिस की अगुवाई में ब्रिटिश टुकड़ी ने पटना पर हमला किया। पटना पर हमला क्यों किया? क्योंकि यहां Mir Qasim का एक खास गवर्नर नियुक्त था। कासिम तब तक जासूसों का एक अच्छा खासा नेटवर्क तैयार कर चुका था। हमले की खबर उसे पहले ही लग चुकी थी, इसीलिए उसने पटना में अंग्रेजों का सामना करने की ठानी और वो जीत भी गया। अंग्रेजों को यह हार पची नहीं। 4 जुलाई सत्रह सौ तिरसठ को कलकत्ता ईस्ट इंडिया कंपनी काउंसिल ने कासिम के साथ एक खुली जंग का ऐलान किया। सबसे पहला काम था कासिम को नवाब की गद्दी से बेदखल करना। उसकी जगह ली उसके ससुर Mir Jafar ने। शायद प्लासी में सिराजुद्दौला के साथ की गई गद्दारी का असर था कि Mir Jafar तब तक पक्का नशेड़ी हो गया था, उसे दीन दुनिया से कोई खबर नहीं थी, लेकिन अंग्रेज अभी भी उसका थोड़ा बहुत फायदा तो उठा सकते थे, जो उन्होंने उठाया भी। कैसे? कासिम से लड़ने के नाम पर बंगाल के खजाने से साढ़े पांच करोड़ निकलवा के। आप उस टाइम के बारे में सोचिए और इस रकम के बारे में सोचिए।
इतना पैसा उन्होंने निकलवा लिया बेचारे से। कासिम के साथ जंग शुरू हुई और शुरू हुई तो फिर लंबी चली। जंग में सीधे तौर पर अंग्रेज हार तो नहीं रहे थे, लेकिन उनकी हालत पतली होती जा रही थी। अपने ही नौकरशाहों से वो आठ फीसद ब्याज पर रकम उठवा रहे थे। चार सितंबर सत्रह को Mir Qasim को जंग में एक बड़ी हार का सामना करना पड़ा। उसकी सेना ने उधानुल्ला, आज के हिसाब से उत्तरी झारखंड में डेरा जमा के रखा था। ये किला पहाड़ी पर था और यहाँ से वो आसानी से ब्रिटिश ट्रूप्स और Mir Jafar की सेना को निशाना बना सकता था। हाइट हमेशा आपको एडवांटेज देती है लड़ाई में, क्योंकि आप देख सकते हो दूर तक के और सटीक निशाना लगा सकते हो, लेकिन नीचे वाला आपको नहीं देख सकता। एन मौके पर लेकिन कासिम को एक बुरी खबर मिली, ये कि उसका एक खबरी अंग्रेजों के हाथ लग गया। इस खबरी की मदद से अंग्रेजों को पहाड़ी पर चढ़ने का एक आसान रास्ता मिल गया। कासिम कुछ कर नहीं पाया। उन्होंने रात में हमला किया अंग्रेजों ने और कासिम के पंद्रह हजार सैनिकों को मार डाला। सौ से ज्यादा तोपें भी अंग्रेजों ने अपने कब्जे में ले ली इसी लड़ाई में। कासिम का वफादार समरू अभी भी उसके साथ था, लेकिन इस हार ने उसे लगभग तोड़ के रख दिया था। उसने बंगाल सुप्रीम काउंसिल के हेड वॉरेन हेस्टिंग्स, जो आगे चलकर बंगाल के गवर्नर जनरल भी बने, उनके सामने एक प्रस्ताव रखा, ये कि अगर उसे बख्शा जाएगा तो वो मक्का चला जाएगा। हेस्टिंग्स से कोई जवाब नहीं मिला तो कासिम ने समरू से कहा कि जितने अंग्रेज युद्धबंदी हैं वो उन सभी को मार डाले। समरू ने हुक्म की तामील की और 45 कंपनी अधिकारियों सहित 200 हिंदुस्तानी सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया। इस घटना को कहते हैं पटना का नरसंहार। इसके बाद कासिम अवध की ओर निकल गया। तब उसके पास 10 करोड़ की रकम और 30,000 लड़ाके थे। रास्ते में उसने Shah Alam दूसरे और Shujauddaula को संदेश भेजकर यह कहा कि तीनों मिलकर British East india company का सामना करें तो अच्छा रहेगा। 19 नवंबर सत्रह के दिन Mir Qasim अवध भी पहुंच गया, लेकिन किन्हीं कारणों से अगले तीन महीने उसकी और Shujauddaula की मुलाकात ही नहीं हुई। फरवरी सत्रह में वो शुजा से मिला और फ्रेंच सेना की एक टुकड़ी भी उनके साथ आके मिल गई। तब Shah Alam दूसरे ने उसके वजीर इमादुल मुल्क को दिल्ली से बेदखल कर दिया था और वो भी अवध में ही था डेरा जमाए हुए। शुजा की सेना में पर्शियाई घुड़सवार और अफगानी रोहिल्ले भी थे, जिन्होंने अहमद शाह अब्दाली के साथ मिलकर लड़ाई लड़ी थी। इनके अलावा 6000 Naga साधु भी इस फौज का हिस्सा थे, जो नंगे पांव चलते और तलवार और तीर कमान से लड़ाई करते। यूं तो ताकत के लिए शुजा के पास तीन तीन सेनाएं थी, लेकिन वो कहते हैं ना, too many a cook spoil the broth, यानी एक से ज्यादा रसोई हो तो शोरबा बिगड़ता है। यही हाल इस सेना का भी था। शुजा, कासिम और Shah Alam दूसरे के बीच तालमेल की साफ कमी थी। जंग से ज्यादा ध्यान उनका इस बात पर था कि जीत मिलेगी तो मोटी मलाई किसके हाथ जाएगी, स्पॉइल्स ऑफ वॉर जिनको हम कहते हैं, जंग में जीती हुई चीजें वो कौन लेगा। बहरहाल तीन मई सत्रह सौ चौसठ को जंग का ऐलान हुआ। तीनों फौजें पटना की सरहद पर आके पहुंची। Naga साधुओं की टुकड़ी इनकी अगुवाई कर रही थी। यहीं पर वो संदेश भिजवाया गया जिसकी चर्चा हमने शुरुआत में की। हुआ यह कि शुजा की फौज तो पहले मोर्चे पर डटी थी, लेकिन कासिम की फौज जंग में हिस्सा लेने के बजाय आखिरी पंक्ति में खड़ी हुई थी।
पहले हफ्ते की जंग में शुजा को खुद दो गोलियां लग चुकी थी, फौज का भी बहुत नुकसान हुआ था। तब शुजा ने कासिम को संदेश भिजवाया जिसका लब्बोलुआब ये था कि जंग में खुद नहीं आ रहे हो तो कम से कम अपना तोपखाना तो भेजो, क्योंकि उसके पास मॉडर्न आर्टिलरी थी, उसकी बड़ी ज़रूरत थी और आर्टिलरी आप जानते ही हैं इन्फेंट्री के ऊपर से दुश्मन को निशाना बना सकती है। कासिम का जवाब इसके बारे में आया कि शाम हो चुकी, शिविर में दोबारा जाने का वक्त है, कल दोबारा शुरू करेंगे। पटना की लड़ाई तीन हफ्ते चली। चौदह जून सत्रह सौ चौसठ आते आते ईस्ट इंडिया कंपनी की रसद खत्म होने लगी तो उसने कप्तान मेजर कार्नेक, जो उसके कप्तान थे, उसने सोचा कि अब सरेंडर कर लिया जाए। मुमकिन था कि शुजा, कासिम और मुगल यहीं जीत जाते, लेकिन पहले मोर्चे पर तैनात शुजा इस बात से अनजान था कि लड़ाई थोड़ा और खींचेगी तो कार्नेक सरेंडर करेगा। इसीलिए उसने खुद ही, क्योंकि वो भी लड़ते लड़ते थक गया था, हार मान ली, पीछे हटने की ठानी। अकेले लड़ते लड़ते परेशान हो गया था वो। वो जंग से पीछे हटा और अपनी फौज लेकर 120 किलोमीटर दूर बक्सर के किले चला गया। योजना थी कि एक बार फौज दोबारा अपनी ताकत इकट्ठा कर लेगी तो जश्न रिवाज दिवाली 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 दिवाली, अनफॉलो मत करना ब्रो, से पहले पहले दोबारा हमला करेंगे। लेकिन एक बार जो फौज रुक गई तो खड़ी ही नहीं हुई। बक्सर के किले में रोज नाच गाना चलता रहा और तब तक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने दोबारा ताकत जमा कर ली। इस बीच शुजा ने एक समझदारी का काम किया। उसने कासिम के वफादार समरू को अपनी ओर मिला लिया और कासिम को बंदी भी बना लिया गया। दशहरा आया और चला गया। हमले की बजाय शुजा ने बक्सर में ही डिफेंस का प्लान बनाया। अंग्रेजों का पेटेंट तरीका था रात को अचानक हमला करना। आज भी इन्फेंट्री चार्जेस इसी तरह किए जाते हैं। सरप्राइज अटैक्स नॉर्मली रात में किए जाते हैं क्योंकि आपके पास में बेनिफिट होता है सरप्राइज का और जो हमलावर है उसे पता है क्या करना है, लेकिन जिसे डिफेंड करना है उसके लिए बड़ी कंफ्यूजिंग स्थिति होती है कि अंधेरे में उसे मेकआउट करना है कि क्या हो रहा है। लेकिन बात में लेकिन लग जाता है तो पहले बताई चीज नल हो जाती है। अब की ब्रिटिश फौज को लीड करने एक नया कप्तान आ गया था जिसका नाम था हेक्टर मुनरो। मुनरो ने डबल ब्लाइंड चलते हुए दिन में हमला किया और आज ही के दिन यानी 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ को बक्सर की लड़ाई शुरू हुई। शुजा ने फौज की एक टुकड़ी को आदेश दिया कि वो डिफेंसिव फॉर्मेशन तोड़ते हुए एडवांस अटैक करे। Naga साधुओं ने भी बाएं फ्लैंक से, बाईं तरफ से मुनरो की फौज पर हमला किया और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का फ्लैंक तोड़ डाला। फ्लैंक मतलब एक सीध में जिसमें फौज तैनात रहती है। अगर एक, अगर आपने 300 फिल्म अगर देखी है तो उसके सामने वो जो शील्ड्स लेकर के खड़े हैं वो उनका फ्लैंक है, है ना। तो जो फॉर्मेशन है उसको तोड़ने का मतलब है उसको भेद दिया उसके तैनाती को आपने। सामने से हमला करते हुए शुजा की फौज ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के महत्वपूर्ण पोजीशन पर कब्जा जमा लिया, लेकिन यहीं पर उसने एक बड़ी गलती भी कर दी। और ये गलती क्या थी? फौज को जीत का स्वाद लगा तो उन्होंने लूट मार शुरू कर दी और अपनी पोजीशंस छोड़ दी। शुजा भी इस गुमान में था कि वो जंग जीत चुका है। उधर मुनरो अपनी फौज को हिम्मत बंधाता रहा। भारी नुकसान सहते हुए ब्रिटिश इन्फेंट्री जंग के मैदान में डटी रही।
दोनों सेनाओं में अनुशासन का यही अंतर हार और जीत का कारण बना। तब भी बना था, अभी भी बनता है। अगर आप खुद को एक फौज कहना चाहते हैं तो अनुशासन बहुत ज़रूरी है। फौज का एक गहना है उसकी हिम्मत, उसकी जुर्रत, उसका अग्रेशन, तो दूसरा गहना है उसका डिसिप्लिन। जहां शुजा की घुड़सवार सेना ईस्ट इंडिया कंपनी के शिविरों पर धावा बोलती रही, मुनरो आखिरी डिफेंस के लिए पास बहती एक नदी के मुहाने पर पहुंच गया। ईस्ट इंडिया कंपनी के शिविर पेड़ों के झुरमुट के बीच बने हुए थे और उन्हें सामने से आती फौज को देखना मुश्किल था। इसी का फायदा उठाते हुए मुनरो ने एक आखिरी चार्ज किया और शुजा की फौज के पांव उखड़ गए। शुजा की फौज की एक टुकड़ी बक्सर के किले और गांव में तैनात थी। शुरुआती जीत से उन्हें लगा कि जंग खत्म हो गई और वो खाली बैठ के आराम फरमाने लगे। नतीजे में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने जब किले पर हमला किया तो उन्हें इसकी कोई खबर ही नहीं मिली। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की टुकड़ी ने आसानी से बक्सर के किले पर कब्जा कर लिया। ये देख शुजा और समरू को पीछे हटना पड़ा और अंग्रेज हारी हुई लड़ाई जीत गए। दस हजार सैनिकों की ब्रिटिश फौज ने पचास हजार की सेना को हरा दिया। जंग में हारने के बाद Shujauddaula ने Mir Qasim को रिहा कर दिया। भटकते भटकते कासिम रोहिलखंड पहुंचा, जहां नजीब उद दौला ने उसकी पेंशन मुकर्रर की। उसके बावजूद अपने अंतिम दिनों में कासिम की हालत ये रही कि जब वो मरा तो उसके बच्चों के पास उसके कफन के लिए पैसे नहीं थे। आखिरी बची शॉल बेचकर उसके दफन का इंतजाम किया गया। Shujauddaula भी कुछ साल तक गुरिल्ला तकनीक से हमले करता रहा, लेकिन 1765 में वो भी हार गया। इतनी कहानी हो गई, एक सवाल आपके मन में जरूर आया होगा, इस सब के बीच Shah Alam दूसरे कहाँ गए? वो भी तो शुजा और कासिम के साथ ही थे। तो जवाब यह है कि Shah Alam दूसरे ने इस जंग में हिस्सा सिर्फ और सिर्फ नाम के लिए लिया। जंग के दौरान वो लगातार ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की पेशकश करता रहा। ब्रिटिश से संधि आजकल खूब बात चल रही है, उसने भी की थी भाई। अगस्त 1765 में Shah Alam दूसरे संधि इन्होंने की थी, मैं इनकी बात कर रहा था, Shah Alam दूसरे इन्होंने संधि की थी ब्रिटिश से, और रॉबर्ट क्लाइव के बीच इलाहाबाद की संधि हुई, जिसके तहत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा में रेवेन्यू कलेक्ट करने का अधिकार मिल गया। इसके एवज में उन्हें Shah Alam दूसरे को प्रति वर्ष 26 लाख की रकम चुकानी थी। वो भी कुछ सालों में बंद कर दी गई। भाई वो लोग भी पेंशन वेंशन लेते होंगे, बंद कर दी बाद में। इसके बाद चला वो जुमला कि सल्तनत Shah Alam अज दिल्ली तपालम, यानी Shah Alam की सल्तनत सिर्फ दिल्ली से पालम तक चलती है। मुगल सिर्फ नाम के शासक रह गए और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का लगभग पूरे हिंदुस्तान पर एकाधिकार हो गया। एक किरदार की बात रह गई, रेनहार्ड सोमरे यानी समरू। बक्सर की जंग के बाद समरू मुगल दरबार में हाजिर हुआ। कुछ ही वक्त में वो हिंदुस्तानी तहजीब और फारसी भी सीख गया। Shah Alam द्वितीय दूसरे ने अपने अपर दोआब में फैले सरधना से टप्पल तक की रियासत उसके हवाले कर दी। समरू बन गया समरू साहब।
सत्रह सौ सड़सठ में दिल्ली में चांदनी चौक के करीब स्थित एक कोठे पर उसकी मुलाकात एक नर्तकी से हुई थी जिसका नाम था फरजाना। दोनों को पहली नज़र में इश्क हुआ, शादी हुई और फरजाना बन गई Begum Samru, जिनका किस्सा फिर रोचक है, कभी और मौका मिला तो सुनाएंगे। अभी के लिए एक ट्रिविया। दिल्ली में चांदनी चौक स्थित भगीरथ पैलेस में जो स्टेट बैंक की बिल्डिंग है और जिसे पहले इंपीरियल बैंक कहा जाता था, वो कभी Begum Samru का ठिकाना हुआ करती थी। इस एपिसोड के लिए डॉक्टर उद्दीपन मुखर्जी के एक लेख से बहुत मदद हमें मिली है। वर्तमान में doctor Mukherjee India central civil service में जॉइंट डायरेक्टर के पद पर हैं। साथ ही जंग के ब्यौरे के लिए ब्रिटिश इतिहासकार विलियम डेलरिम्पल की किताबों से भी मदद ली गई है। तारीख के एक इस एक और शानदार एपिसोड को लिखा है हमारे साथी कमल ने। मैं पर्सनली उनके लिखा का मुरीद हूँ। आपको भी मुझे मालूम है कि खूब पसंद आ रहा होगा उनका लिखा और हमारी वीडियोस जो हम मिलके बनाते हैं साथ में। और रिकॉर्डिंग की है, इसको कैमरे पर रिकॉर्ड किया है हमारे साथी दीपक दीपक ने। दीपक का नाम पिछले एपिसोड में छूट गया था, इसलिए इस एपिसोड में दो बार लिया जा रहा है। देखते रहिए The Lallantop.